नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है CADDology में। मैं कृत जंघेल आपका इस AutoCAD 2D exercise के सीरीज़ में स्वागत करता हूँ। सबसे पहले हम लोग देखेंगे और समझेंगे इस ड्राइंग के बारे में कि इसको कैसे हम लोग ड्रॉ करेंगे, कहाँ से स्टार्ट करेंगे और कहाँ जाके एंड होगा। आपको सबसे पहले ड्राइंग्स में रेफरेंसेस सर्च करने होते हैं, कहाँ से रेफरेंसेस ड्राइंग के दिए हुए हैं। तो मैं अभी शुरुआत करूँगा यहाँ इस सर्कल से जो नीचे में दिया हुआ है, दोनों सर्कल्स, दोनों के बीच का डिस्टेंस दिया हुआ है। उसके बाद जो मिड में जो सर्कल है आपका, मिड में जो सर्कल है उसको हम लोग बनाएंगे। उसके बाद ऊपर के साइड में जाते चले जाएंगे, वहाँ पे भी जो सर्कल्स हैं वो बनाते चले जाएंगे हम लोग। फिर जो फिलेट्स हैं और जो आर्क दिए हुए हैं वो कंप्लीट करते चले जाएंगे। तो इसमें हम लोग सर्कल्स और टी टी आर का भी यूज़ करेंगे, प्लस फिलेट का भी यूज़ करेंगे और ट्रिम का यूज़ होगा। इतने कमांड्स और एक लास्ट में यूज़ होगा हैचिंग। तो तीन से चार कमांड का यूज़ करके हम लोग ये ड्राइंग को कंप्लीट करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं एक सर्कल क्रिएट करता हूँ। 22 का सर्कल दिया हुआ है, तो मैं रैंडमली कहीं पे भी स्टार्ट कर रहा हूँ, आप स्पेसिफिक कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं। ये एक 22, एक रेफरेंस लेता हूँ मैं यहाँ से, 76 दिया हुआ है। अभी एक सेंटर पॉइंट हमें और मिल गया, तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, सी ओ एंटर। नेक्स्ट इसके मिड से मुझे जाना है अप साइड में, कितना, 46। तो यहाँ पे पहले मुझे एक सर्कल का जो सेंटर है वो 46 में दिया हुआ है। ये ड्राइंग का आप स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर आप मेरे Telegr के ग्रुप में जा कर के भी डाउनलोड कर सकते हैं हाई रिजोल्यूशन में। अभी मैं एक सर्कल फिर से क्रिएट कर रहा हूँ। ये मेरा सेंटर पॉइंट है। यहाँ पे मुझे रेडियस जो है दिया हुआ है 28। उसके बाद इसके सेंटर पॉइंट से मैं अप जाता हूँ 34। ये मेरे नेक्स्ट सर्कल का सेंटर पॉइंट है। ये दिया हुआ है मुझे 18 रेडियस। और अभी मैं क्या करता हूँ, दोनों से टेंजेंट लाइन ड्रॉ करता हूँ।
अब लाइन कमांड में एंटर करने के बाद जस्ट TAN press कर सकते हैं। उसके बाद मैं इस लाइन को मिरर कर दे रहा हूँ, एंटर। उसके बाद जो बच रहे हैं उसको हम लोग क्या कर दे रहे हैं, ट्रिम कर दे रहे हैं। तो ये आपको मिड का शेप जो है मिल चुका है। उसके बाद सबसे ऊपर में जाते हैं अपर साइड में। मैं इसको रेफरेंस के लिए लिया हुआ था, इसको डिलीट कर रहा हूँ अभी। तो अभी मुझे यहाँ से एक रेफरेंस दिया हुआ है, आप देख सकते हैं ड्राइंग में 110 ऊपर में जो सर्कल है उसके लिए। तो मैं यहाँ एक सर्कल क्रिएट करता हूँ। एक डायमीटर दिया हुआ है मुझे 26 का। एक और सर्कल है मेरे पास जिसका रेडियस है 24। एक और सर्कल है मेरे पास फाइनल जिसका रेडियस मुझे दिया है 32। तो यहाँ पे जो मेरा मिड पॉइंट है, यहाँ पे एक जो बिग साइज़ का सर्कल दिया हुआ है जिसका डायमीटर है 124, डायमीटर 124 एंटर। अभी मुझे क्या करना होगा, सर्कल TTR, हमें इस पोर्शन का यहाँ से जो यहाँ तक आना है उसका हमें रेडियस दिया हुआ है forty three, sorry forty five, enter. और फिर इसको हम लोग ट्रिम कर देंगे और इसको मैं फिर से मिरर कर दूंगा इस साइड में। और जो बच रहे हैं पोर्शंस उसको डिलीट कर देते हैं, ट्रिम कर देते हैं हम लोग। तो ये यहाँ का पोर्शन जो है आपका कंप्लीट हो जाता है। वैसे ही इस कॉर्नर और इस कॉर्नर में आपको रेडियस दिए हुए हैं 18 रेडियस। तो वापस से हम लोग या इसको फिलेट भी कर सकते हैं या तो फिर हम लोग TTR के थ्रू भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फिलेट करता हूँ, रेडियस डिफाइन कर देते हैं, हमारा 18 यहाँ पे दिया हुआ है।
ठीक है, यहाँ पे क्या हो रहा है, वो ट्रिम हो रहा है। तो मैं इसको फिर से वापस जाता हूँ कमांड पे फिलेट, और इसमें जो ट्रिम ऑप्शन है उसको ऑफ करता हूँ, नो ट्रिम। अभी मुझे करना है रेडियस ऑलरेडी डिफाइंड है, फिर से करता हूँ फिलेट। तो ये जो दोनों साइड्स के थे वो मेरे ट्रिम सॉरी फिलेट हो चुके हैं। अभी जो एक्स्ट्रा पोर्शंस है मैं उसको क्या करता हूँ, डिलीट करता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी एक रेडियस दिया हुआ है, फिलेट दिया हुआ है, जिसका रेडियस है आपको ट्वेंटी। तो इसको भी हम लोग फिलेट कर लेते हैं ट्वेंटी। अब जो बच रहे हैं पोर्शंस वो हम डिलीट कर देते हैं। अभी यहाँ पे एक ट्वेल्व रेडियस का हमें सर्कल बनाना होगा दोनों साइड पे। आपको डायमेंशन इसका गिवन नहीं है। ये अभी क्या हुआ, यहाँ का पोर्शन जो है हमारा कंप्लीट होता है। हम लोग अब इसमें जो बचा हुआ है ऊपर की तरफ पे आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे जब देखेंगे ये टेंजेंशियली आ रहा है, तो मैं लाइन कमांड में एंटर करता हूँ और इसमें टी ए एन टाइप करता हूँ, tangent, again T A N enter, और फिर इसको क्लिक करता हूँ। उसके बाद इसको मैं मिरर कर लेता हूँ और जो एक्स्ट्रा पोर्शन है इस सर्कल का उसको मैं ट्रिम कर लेता हूँ। आप देखेंगे हमारा जो ड्राइंग है वो कंप्लीट हो चुका है। अभी मुझे इसमें सिर्फ हैचिंग बचा हुआ है, वो हैचिंग मैं कर लेता हूँ। कमांड है एच, यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं। देखेंगे आप लोग तो यहाँ पे पूरा प्योरली वाइट वाइट दिख रहा है। तो यहाँ पे मैं लाइन टाइप स्केल को चेंज करता हूँ।
इसको इंक्रीज़ करते हैं हम लोग, इसको करता हूँ मैं सीधा फिफ्टी, एटी, ओके। तो अभी आप देख सकते हो जो हमारा ड्राइंग है वो कंप्लीट हो चुका है। तो ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Have a great day.